हेलो anime लवर्स, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्रंची रोल के जो नए अनाइम्स जो कि रिलीज़ होने जा रहे हैं हिंदी डब्ड में, उन सब के बारे में। तो इस वीडियो में हम यही सब जानेंगे। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, क्रंची रोल ने अपनी विंटर अनाइम लिस्ट को अपडेट किया है और उसमें कई नए अनाइम्स को हिंदी में डब्ड किया है, जो कि काफ़ी ही ज़्यादा मज़ेदार और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं, सारे अनाइम्स के बारे में जानते हैं कि कौन सा अनाइम कब रिलीज़ होने वाला है, जिसमें कि सबसे पहला अनाइम है हमारा जो कि रिलीज़ होगा एटीन्थ नवंबर को, जो कि है Buddy Daddies. दोस्तों, असल में अठारह नवंबर को हमारे तीन अनाइम रिलीज़ होने वाले हैं, जिसमें कि सबसे पहला है Buddy Daddies, जैसा कि मैंने भी आपको बताया। दूसरा है My Love Story with Yamada Kun at level nine hundred ninety nine and हमारा तीसरा जो अनाइम है वो है the Angel Next Door Spoils Me Rotten. ये तीनों अनाइम्स में ही बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। इनमें से दो अनाइम है रोमांटिक कॉमेडी वाले और जो पहला अनाइम है Buddy Daddies वो है एक्शन और कॉमेडी से भरा हुआ। अगर आपको एक्शन और कॉमेडी से भरे अनाइम पसंद है तो आप प्रेफर कीजिएगा Buddy Daddies को। इसके अलावा जो रोमांटिक कॉमेडी वाले अनाइम है वो दोनों मैंने खुद देखे हैं, मुझे काफ़ी पसंद आए। I hope आपको भी जहाँ तक पसंद आएंगे। तो चलिए बात करते हैं Buddy Daddies की, जो कि हमारा हर सैटरडे को साढ़े नौ बजे रिलीज़ हुआ करेगा। इसके अलावा यामादा कुन वह दस बजे रिलीज़ हुआ करेगा और the Angel Next Door Spoils Me Rotten ये हमारा साढ़े दस बजे अनाइम रिलीज़ हुआ करेगा एवरी सैटरडे। इसके बाद दोस्तों जो हमारा फोर्थ अनाइम है जो कि रिलीज़ होगा वो होगा अट्ठाईस नवंबर को, the Daily Life of Immortal King season three. इससे पहले के दोनों सीजन हमारी वेबसाइट पर भी अवेलेबल हैं। I hope आपने जहाँ तक पहले से ही देख भी रखे होंगे दोनों सीजन, तो आपको पहले से ही पता होगा कि इसका सीजन थ्री भी कितना ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा। इसमें हमारे मेन कैरेक्टर्स वैन लिंग और उनकी जो क्लासमेट्स हैं सनरोंग, और इसके अलावा जिस अकेडमी में पढ़ते हैं जिसमें ये बिलोंग करते हैं फैक्शन सिक्सटी, ये कि काफ़ी ही ज़्यादा मज़ेदार अनाइम है। इसका जो जॉनर है वो है action, adventure, comedy, fantasy, supernatural और थोड़े बहुत रोमांस। एक्चुअली दोस्तों ये जो हमारा सीजन थ्री आने वाला है the Daily Life of Immortal King का, ये दो पार्ट्स में आने वाला है। पहला जो पार्ट इसका रिलीज होगा वो होगा अट्ठाईस नवंबर को, जिसमें कि पहले से छठा एपिसोड, सिक्स एपिसोड हमें दिखाए जाएंगे, और इसका दूसरा पार्ट आएगा बारह दिसंबर को, जहाँ पे हमें सेवन से इसके ट्वेल्व एपिसोड दिखाएंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको छः के छः एपिसोड दो दिनों में देखने में ही बहुत ही ज़्यादा मज़े आएंगे और बहुत ही ज़्यादा आपको अच्छा लगेगा कि आपको एक साथ इतने एपिसोड्स एक साथ मिल रहे हैं। और ये सारे एपिसोड्स आप हमारी वेबसाइट पर भी अवेलेबल होंगे, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं अगला नाम जो कि हमारा रिलीज होगा छः दिसंबर को, the Ancient Magus Bride Those Awaiting a Star. इसके ओवा के एपिसोड्स रिलीज होंगे जो कि होंगे साढ़े नौ बजे। और शायद आपने पहले देखा हो, अगर नहीं देखा तो आप इसके भी एपिसोड्स हमारी वेबसाइट पे देख सकते हैं। इसका जो जॉनर है वो है डार्क फैंटेसी, मिस्ट्री और सुपर नेचुरल। ये भी काफ़ी अच्छा नाम है, I will prefer it also. Next anime की हम बात करने वाले हैं जो कि रिलीज होगा जस्ट अगले ही दिन सेवेंथ दिसंबर को, the Reincarnation of the Strongest Exorcist in Another World. ये हर थर्सडे को इसका एक एपिसोड रिलीज हुआ करेगा दस बजे। और दोस्तों इसका जो जॉनर है वो है सुपर नेचुरल और फैंटेसी, इस तरीके का इसका जो जॉनर है। इसमें जो मेन कैरेक्टर है वो है हमारा हारुयोशी कुगा, जिसे कि मतलब उसके कोर्ट मेंबर्स के जो लोग हैं उसे धोखाधड़ी से मार देते हैं और वह एक रीइंकार्नेशन स्पेल यूज़ करके दूसरी दुनिया में जन्म लेता है और जहाँ पर कि इसकी पावर्स और लोगों के कंपैरिजन में बहुत ही ज़्यादा एक्सीड कर जाती हैं। ये अनाइम तो मैंने खुद से देखा है, बहुत ही बढ़िया अनाइम है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इस अनाइम को ज़रूर देखें। दोस्तों इसके बाद हमारा जो लास्ट अनाइम है वो है the Ice Blade Sorcerer shall rule the world, जो कि 20 दिसंबर को रिलीज़ होगा। इसके एपिसोड हर वेडनेसडे को दिखाया जाया करेंगे 10 बजे। इसका जो जॉनर है वो है एडवेंचर और फैंटेसी का। इसके बारे में थोड़ा सी जानने की कोशिश करते हैं। आई एक आइस ब्लेड मैजिशियन होता है जिसने कि अपनी कंट्री को तीन साल पहले विक्ट्री दिलाई होती है अकेले खुद के दम पर। वह इतना ज़्यादा पावरफुल होता है, लेकिन फिर भी इस ये सब होने के बावजूद भी उसे बहुत ही कम लोग जानते हैं उसका रियल नाम। उसका रियल नाम था रे वाइट, जो कि आर्नोल्ड अकेडमी में एनरोल होता है और वहाँ पे जो बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी, बहुत सारे प्लेग हो रखा था वहाँ, उन सबको वो ठीक करने के लिए एज अ कॉमनर यानी कि आम इंसान की तरह एंट्री करता है उस अकेडमी में। तो ये अनाइम भी आप बहुत बढ़िया, आप इसे भी देख सकते हैं। और आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। और अनाइम अपडेट्स के लिए बने रहें हमारे चैनल पे। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।